साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। हाजिर हूँ मैं आप सभी के लिए एक नई साखी लेकर। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक बार की बात है कि मनोहर नाम का एक आदमी बाजार में फल खरीदने के लिए गया तो उसने देखा कि फल की रेहड़ी के पास एक छोटा सा बोर्ड लगा हुआ था। उस छोटे से बोर्ड पर मोटे अक्षरों में लिखा हुआ था कि मेरी माँ बहुत बीमार है और मुझे ही मेरी माँ के लिए खाना बनाना पड़ता है और कुछ दिनों से ज़्यादा तबीयत खराब होने की वजह से मुझे दिन रात अपनी माँ के पास रहना पड़ता है, उन्हें लेकर डॉक्टर के पास जाना पड़ता है और थोड़ी थोड़ी देर के बाद उन्हें दवाइयाँ देनी पड़ती हैं। इसलिए अगर आपको जल्दी है तो आप अपनी ही मर्जी से फलों को तोल लें और इन सभी फलों के मूल्य वहाँ लिखे हुए हैं। और अगर आपको फलों के मूल्य ज़्यादा लगे तो आपको जो भी मूल्य सही लगे उतने ही पैसे तराजू के बगल में रखे एक गत्ते के नीचे रख दें। और अगर आपके पास अभी रुपए पैसे नहीं हैं तो आप बाद में भी मुझे रुपए पैसे दे सकते हैं। और अगर आपको फलों में कुछ कमी नज़र आए तो आप लोग मुझे माफ़ कर देना, मगर मैं आपसे शाम को सात बजे ही रेहड़ी के पास मिल सकता हूँ। तभी उस बोर्ड को पढ़कर मनोहर की आंखें भी नम हो गई और मनोहर ने सोचा कि इस फल वाले से मैं एक बार तो ज़रूर मिलूंगा। और मनोहर ने कुछ फलों को तोलकर अपने थैले में रख लिया और उसने अपनी जेब से पैसे निकालकर उस गत्ते को उठाया। वहाँ पर कुछ दो सौ या तीन सौ रुपये रखे हुए थे, तो मनोहर ने भी पैसे उसमें रखकर उस गत्ते को ढक दिया और फिर फल लेकर मनोहर वहाँ से चला गया। और फिर एक दिन मनोहर ने उस फल वाले से मिलने का मन बनाया और वो शाम को ठीक सात बजे फल की रेहड़ी के पास पहुंच गया। वहां मनोहर ने देखा कि एक कमज़ोर सा आदमी, उसकी दाढ़ी आधी काली आधी सफ़ेद थी और उस इंसान ने मैले से कपड़े पहने हुए थे। जैसे ही मनोहर रेहड़ी के पास पहुंचा तो वो आदमी अपनी फलों की रेहड़ी को धक्का लगाते हुए वहां से ले जाने लगा। तभी उस व्यक्ति ने मनोहर की तरफ मुस्कुराते हुए कहा, साहब फल तो अब ख़त्म हो गए हैं। तो मनोहर ने उस फल वाले को रोकते हुए कहा, ज़रा रुको, मुझे फल नहीं चाहिए, मैं तो सिर्फ तुमसे मिलना चाहता हूँ। तभी वो फल वाला हैरान होकर रुक गया तभी उसने अपनी रेहड़ी के नीचे से एक स्टूल निकाला और उस स्टूल को अपने गमछे से साफ करके उस पर मनोहर को बैठने के लिए कहा। तभी मनोहर ने उस व्यक्ति से कहा, अरे नहीं भाई, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, मैं तो सिर्फ तुम्हारे बारे में कुछ जानना चाहता हूँ। फल वाले ने हाथ जोड़कर मनोहर से कहा, साहब मेरा नाम राघव है। फिर मनोहर ने राघव से कहा कि राघव, मेरा नाम मनोहर है, तो क्या तुम मेरे साथ सामने वाले ढाबे पर एक कप चाय पी सकते हो? तभी वो दोनों चाय पीने के लिए सामने वाले ढाबे पर चले गए। चाय भी आ गई। तभी चाय पीते पीते राघव मनोहर से कहने लगा, साहब पिछले तीन सालों से मेरी माँ बहुत ज़्यादा बीमार है, इसीलिए अब तो वो बिस्तर पर ही रहती हैं और मेरी कोई संतान भी नहीं है। दो साल पहले मेरी पत्नी की भी मृत्यु हो गई थी। बस अब मेरी माँ और मैं ही बचे हैं और अब मेरी माँ की देखभाल करने वाला मेरे अलावा और कोई नहीं है, इसीलिए मुझे अब हर समय माँ का ख्याल रखना पड़ता है। मैं अपनी माँ से बहुत प्यार करता हूँ और साहब एक दिन जब मैं अपनी माँ के पैर दबाता हुआ उनसे कह रहा था कि माँ, मुझे तेरी सेवा करने का बड़ा मन करता है, पर मैं क्या करूँ, मुझे फल बेचने के लिए भी तो जाना पड़ता है और तू है कि मुझे रोज ही अपने पास रख लेती है। माँ, घर में अब खाने को कुछ भी नहीं है, अब तू ही बता कि मैं क्या करूं। तभी मेरी माँ ने मेरे सर पर हाथ रखते हुए मुझे कहा, बेटा मैं चाहती हूँ जब तक मैं जिंदा रहूँ तब तक तू मेरे ही पास रहा कर। तू मेरे पास नहीं होता ना तो मेरा मन बहुत घबराता है और ना जाने कब मेरी जान निकल जाए। और इतना कहते ही राघव की माँ की आंखों से आंसू बह आए। तब राघव ने अपनी माँ से कहा कि माँ तू रो मत, तू जैसा कहेगी मैं वैसा ही करूँगा। अब से मैं फल बेचने नहीं जाऊँगा, बस तेरे ही पास रहूँगा। तब मेरी माँ ने मुझसे कहा था, राघव बेटा तू कल से एक काम करना, तू अपने फलों की रेहड़ी वहीं छोड़ आया कर। हमारी किस्मत में जो कुछ भी होगा वो इसी कमरे में बैठे बिठाए हमें मिल जाएगा और फिर शाम को तू जाकर फलों की रेहड़ी ले आया कर। राघव ये बात मनोहर को बता रहा था। तब राघव ने मनोहर से कहा, साहब तब मैंने अपनी माँ से कहा था कि माँ तुम ये कैसी बातें करती हो, अगर फलों की रेहड़ी मैं वहाँ छोड़ आऊँगा तो कोई चोर सब कुछ चुरा कर ले जाएगा और बिना मालिक के मुझसे फल कौन खरीदने आएगा। तभी माँ ने मुझसे कहा था, जैसा मैं कहती हूँ वैसा ही कर, अपने फलों की रेहड़ी को भर कर छोड़ आना और शाम को तू खाली रेहड़ी ले आया कर। देखना तेरा एक भी पैसा चोरी नहीं होगा, बल्कि तू वहाँ पर नहीं होगा तो दस जने तेरी फलों की रेहड़ी का ध्यान रखेंगे, बाकी तू सब ईश्वर पर छोड़ दे। फिर राघव ने मनोहर से कहा, साहब मेरी माँ की कही हुई बात को मानकर ही मैं रोज सुबह रेहड़ी को यहाँ पर छोड़कर चला जाता हूँ और शाम को अपनी खाली रेहड़ी यहाँ से ले जाता हूँ और इस तरह मैं अपनी बूढ़ी माँ का दिन भर ध्यान भी रख लेता हूँ, उनकी सेवा भी कर लेता हूँ। और ये तो कुछ भी नहीं साहब, आज तक फलों की खरीदारी में एक भी पैसे का हेर फेर नहीं हुआ, बल्कि कुछ लोग तो इस बोर्ड को पढ़कर कुछ ज़्यादा ही रुपए मुझे दे जाते हैं, तो कभी मेरी माँ के लिए फूल दे जाते हैं, तो कभी कोई हम दोनों के लिए खाने का टिफ़िन भी दे जाता है। परसों किसी ने अपनी एक छोटी सी बच्ची के हाथ पुलाव बनाकर शाम को मुझे भिजवा दिया। और एक बार कोई डॉक्टर मेरी रेहड़ी से फल ले गया होगा तो उसने मेरे गत्ते के नीचे अपना एक कार्ड और एक पर्ची छोड़ दी, जिसमें लिखा हुआ था कि अगर तुम्हारी माँ की तबीयत में सुधार ना आए तो कृपया मुझे इस नंबर पर फ़ोन करना, मैं आ जाऊँगा। और शायद इसी तरह करते करते आज उस घटना को नौ महीने बीत गए, कभी किसी बात की मुझे कमी नहीं हुई और मेरी माँ की कही हुई बात बिल्कुल सच साबित हुई। अगर हम ईश्वर पर सच्चे मन से विश्वास करेंगे तो ये ईश्वर हमारा ध्यान ज़रूर रखेंगे। और यही नहीं साहब, यहाँ जो लोग मेरे फल खरीदने आते हैं वो भी बहुत अच्छे हैं, उन्होंने भी मेरी दिल से बहुत मदद की। पहले मैं सोचता था आज के ज़माने में कोई किसी की ज़रा भी मदद नहीं करता, मगर साहब अब मैं जान गया हूँ कि आज भी इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे हैं जो दूसरों की मदद करने के लिए हर समय तैयार रहते हैं, और उन सब लोगों को मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं उनके लिए प्रार्थना करता हूँ कि वो सभी लोग हमेशा खुश रहें, उनके घर में कभी किसी चीज़ की कमी ना आए। अब राघव की ऐसी बातें सुनकर मनोहर की आंखों में भी आंसू आ गए। तभी राघव ने मनोहर से कहा, साहब आपका मुझे चाय पिलाने के लिए धन्यवाद, मगर मैं अब चलता हूँ, मेरी माँ मेरी राह देख रही होंगी, मुझे उनके लिए खाना भी बनाना है। ये कहकर राघव वहाँ से अपनी रेहड़ी लेकर चला गया और मनोहर वहाँ खड़ा खड़ा यही सोच रहा था कि हे भगवान, ऐसा बेटा हर एक घर में देना जो कि राघव की तरह ही अपनी माँ की हमेशा सेवा करे। साध संगत जी, अपने बूढ़े माता पिता को कभी भी अकेले मत छोड़िएगा।
उनकी सेवा ज़रूर करिएगा। और हाँ, माता पिता के साथ उन सब लोगों की भी मदद ज़रूर करिएगा जिन्हें मदद की ज़रूरत है, ताकि हमारे साथ साथ वो लोग भी जीवन में हमेशा खुश रहें। आप सभी को आज की ये साखी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.